अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सो दोस्तों, आज हम दिखाएंगे एसटीसी का जो पे है, यानी stc pay कैसे दिखाएंगे हम लोग। ये जो stc pay है इसका ATM किस तरह
Hmm, I don't have an answer for that. Is there something else I can help with?
किस तरह आप ATM ले सकते हैं stc pay का। इसमें फ़ायदा क्या है, आप ऑनलाइन में ट्रांजैक्शन, ट्रांसफ़र एटसेट्रा बाय कर सकते हैं। तो ये है कार्ड, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खोल के आएगा, ठीक है। सो क्या करेंगे, create your stc pay card में क्लिक कर देंगे, ठीक है। इस तरह करने के बाद एक होता है डिजिटल कार्ड और एक होता है फिजिकल कार्ड। डिजिटल और फिजिकल में डिफरेंस यही है कि डिजिटल जो है वो है आपका ऑनलाइन में रहेगा और फिजिकल जो है आपका हाथ में रहेगा, ठीक है। यही फ़र्क, बस एक दिखेगा एक नहीं दिखेगा। सो दोनों का काम सेम है, बट दोनों हाथ में नहीं आएगा। जो फिजिकल है वो आएगा, डिजिटल नहीं आएगा। तो हम डिजिटल वाला करके देखते हैं, ठीक है। तो क्रिएट ए डिजिटल कार्ड में क्लिक करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे बता रहा है visa stc pay classic card, क्या देगा इसमें, फाइव परसेंट कैशबैक देगा, control manage, Apple payments etcetera, ठीक है। और जो डिजिटल क्लासिक है वो सेम यही है, ठीक है। तो ये है क्या, ये क्लासिक है। और अगर आप प्लाटिनियम लेना चाहते हैं यहाँ पे, सो प्लाटिनियम में क्लिक करेंगे तो इस तरह ये प्लाटिनियम होगा, ठीक है। Digital platinum free and charges, ये फ्री भी है और चार्जेस भी है। और जो क्लासिक है ये भी फीस एंड चार्जेस है, ठीक है। तो प्लाटिनियम ये है, इसमें क्या होगा, zero point seven five percent cashback देगा, long access, control and manage, Apple payments, ठीक है। और एक सिग्नेचर वाला है, डिजिटल सिग्नेचर, ये भी फी एंड चार्जेस, ओके। सारा सम एक वन परसेंट ये, ये देगा। और एक है माड़ा, माड़ा तो सब लोगों को मालूम है, जो है mada digital control and manage, ठीक है। तो इसमें कुछ नहीं देगा, देखिए दोस्तों डिजिटल इसमें कुछ नहीं है, ठीक है, ये एज ए नॉर्मल है। तो क्लासिक में हम करते हैं क्लिक, क्योंकि ऑटोमेटिक क्लासिक में आए हैं। तो उसके बाद हम सिलेक्टेड में क्लिक करेंगे, कर दिए हैं क्लिक। उसके बाद बता रहा है classic yearly fee, you can create one digital and one physical card, promo code apply, ठीक है। तो यहाँ पे बता रहा है क्या कि क्लासिक कार्ड एक साल के लेने के लिए ये इसका जो क्या बोलते हैं, you can create one digital and one physical card. तो पेमेंट्स के बारे में बता रहे हैं यहाँ पे। तो देखते हैं आगे चल के हमारे पास कोई प्रोमो फ्रोमो नहीं है, तो हम कंटिन्यू में क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे नाम आएगा उठ के, जो कि कार्ड के ऊपर लिखा होगा, क्योंकि ये डिजिटल है फुल्ली। सो इसमें क्या करेंगे, टर्म एंड कंडीशन में एक्सेप्ट कर लेंगे इस तरह, टिक। उसके बाद ये कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। तो अभी बता रहा है define card, define card pin. तो कार्ड का जो है वो पिन आपको मांग रहा है, तो हम बना लेते हैं। उसके बाद दोबारा इसको एंटर करना पड़ता है, सिक्योरिटी के लिए हम ये हाइड करेंगे। उसके बाद देखते हैं क्या कुछ प्रोसेस होता है।
तो यहाँ पे बता रहा है subscription 27 April and date, selected plan classical yearly fee, name आ गया, कार्ड जो है वो फ्री है, सिलेक्टेड अकाउंट बैलेंस, तो अकाउंट एंड बैलेंस ये तो कुछ भी नहीं है, हम देखते हैं कंफर्म करके ऑर्डर समरी। तो यहाँ पे हमारा जो कार्ड है वो बन चुका है, ठीक है। और ये कैशबैक जो अर्न है ये जीरो है, अवेलेबल लिमिट ये जीरो है। और यहाँ पे quick action for this account, ये कार्ड को लॉक कर सकते हैं, card info, my spending, card benefits, card setting, pending transaction, ये सारा कार्ड में दिखाई देगा। सो हमारा ये कार्ड, ठीक है। सो आप यहाँ पे सारा कुछ लिमिट है आप कर सकते हैं, ठीक है, जो हमारा कार्ड है। अभी क्या करेंगे, इसको वॉलेट में भी ले जा सकते हैं, Apple add to Apple wallet में, ठीक है। सो हमारा कार्ड बन गया, आप यहाँ से क्लिक करके एप्पल वॉलेट में लेके जा सकते हैं। तो thank you देखने के लिए, जय हिंद।